हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 31 अक्टूबर दिन शनिवार सन 2020, आश्विन माह शुक्ल पक्ष संवत 2077, तिथि आज पूर्णिमा है, पूर्णिमा का व्रत है और आज SHARAD POORNIMA है। नक्षत्र अश्विनी, राहु काल 9 से 10:30, दिशाशूल पूर्व दिशा। SHARAD POORNIMA का महत्व बहुत ही विशेष होता है। यूँ तो पूर्णिमा हर महीने आती है, लेकिन SHARAD POORNIMA वर्ष में एक बार ही आती है। आज के दिन की गई भक्ति, आज के दिन दिया गया दान, आज के दिन किया गया भगवान को कुछ भी अर्पण, उसका फल बहुगुना प्राप्त होता है। विवाह के उपरांत अगर बेटियां ये चाहती हैं कि हम पूर्णिमा का व्रत रखें, तो पूर्णिमा का व्रत विवाह के उपरांत पहली बार से जब प्रारंभ किया जाता है तो वो आगे से बेटा ध्यान रखना सभी SHARAD POORNIMA से ही किया जाता है। हमारा ये कार्यक्रम काका काकी दादा दादी नाना नानी बहुएं सास सभी देखती हैं। तो SHARAD POORNIMA का व्रत जब आप बहू से रखवाती हैं या बेटी रखती है, कोई भी रखती है शादी के बाद, तो प्रथम पूर्णिमा का व्रत विवाह के उपरांत SHARAD POORNIMA से ही रखा जाए तो बहुत ही सुंदर उसका हमें फल प्राप्त प्राप्त होता है और शास्त्रोक्त ये मान्यता भी है। आया समझ में? दूसरी बात, जो कार्तिक स्नान करते हैं, कार्तिक का व्रत रखना चाहते हैं, तो कार्तिक का व्रत कुछ क्षेत्रों में तो ये जो पीछे एकादशी गई है, पाप कुंशा एकादशी, यानी कि कौन से आश्विन माह की शुक्ल पक्ष की जो एकादशी गई है, कुछ तो वहाँ से रख लेते हैं कार्तिक का व्रत वगैरह। लेकिन अगर आज से इसका कार्तिक का व्रत भी आप रखना चाहें तो इसका भी फल बहुत सुंदर मिलता है। खैर, कार्तिक की एक बात और बता दें, कल से कार्तिक माह प्रारंभ हो जाएगा।
और कार्तिक, पूरे कार्तिक जो व्यक्ति तुलसी को दीप अर्पण करता है, ये समझ लीजिएगा कि भगवान उससे अति प्रसन्न होते हैं और नाना भांति की उसकी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। कार्तिक माह के लिए बहुत फ़ोन आए, बहुत बातें हमसे पूछना चाह रहे हैं लोग बाग, तो देखो शायद कार्तिक के बारे में भी पूरा विस्तार से समझाने का प्रयास करूंगा। हमारा धर्म इतना विशाल है, इतना विशाल है कि इसको जानना आसान नहीं है, और आसान भी बहुत है। श्रद्धा चाहिए। इतना प्यारा धर्म है, इतनी सुंदर सुंदर बातें हमारे शास्त्रों में कही गई हैं। हमारे ऋषियों ने इतनी सुंदरता के साथ इन पर्व और त्योहारों को मनाने के लिए ऐसी ऐसी बातें बताई हैं। मेरे साधकों, आप उन्हें जानिएगा ज़रूर। और जैसे मैं अक्सर कहता हूँ, एक ऐसी डायरी बना लें, एक ऐसी नोटबुक बना लें, उसमें बहुत सारी बातें आप लिखते रहें। खैर, कार्तिक तो कल से प्रारंभ हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ, आज जैसे कि SHARAD POORNIMA है, हम SHARAD POORNIMA पर क्या विशेष करें। आज की रात्रि चंद्रमा से अमृत बरसता है, ऐसी मान्यता है। और जिस चंद्रमा से अमृत बरसता हो, उसकी वो अमृतमयी किरणें, उसकी वो अमृतमयी छटा हमें प्राप्त करनी चाहिए। कैसे? आज की रात्रि में दो प्रकार से खीर बनती है। सामक के चावल की बना सकते हैं। जो आपने पोहा देखा ना, पोहा जिसका आप पोहा बनाते हैं, उसी पोहे को तो आप नमकीन बना लेते हैं। उसी पोहे को पानी से अच्छे से धो करके जैसे पोहा बनाते हैं, थोड़ा सा पोहा दूध को उबाल लें अच्छे से, और दूध जब अच्छे से बिल्कुल ठंडा सा हो जाए तब उसमें एक अपने आवश्यकता के हिसाब से एक मुट्ठी, बड़ी मुट्ठी या छोटी मुट्ठी पोहे की डाल दें और उसे रात भर चांद की रोशनी में रखें। रात भर चांद की रोशनी में रखें और कल प्रातःकाल उसे सबको खाने को दें। ये चांद की रोशनी की रखी गई खीर अमृतमय हो जाती है, नाना भांति के एलर्जिक रोगों को दूर करती है, नाना भांति से हमें लाभ प्राप्त कराती है। जिन जातकों की जन्म पत्रिका में चंद्रमा कमजोर होते हैं उनके लिए भी आशातीत फल देती है। जो व्यक्ति क्षणिक क्षणिक बातों पर नाराज हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, निराशाएं जिनके मन में हमेशा वास बना लेती हैं, उनके लिए भी ये खीर खाना बहुत अच्छा दिमाग को पावर देता है। जिनकी मेमो डाउन होती है, मेमोरी कमज़ोर होती है, उनके लिए भी इस खीर खीर का सेवन करना बहुत अच्छा होता है। बस इतना ज़रूर रखें, जब आप ये खीर चांद की रोशनी में रखें, कोई ना कोई हल्का सा कपड़ा, झीना सा कपड़ा ढाँप दें ताकि कोई मच्छर या कोई ऐसी चीज़ उसमें प्रवेश ना कर पाए। और जैसे भाई बड़ी बुज़ुर्ग क्या करती हैं, कोई छत के ऊपर कोई ऐसी वायर होती है, तार होता है लोहे का, जिसमें हम कपड़े वपड़े सुखाते हैं, या कोई ऐसा हैंग हो, उसमें उसको अच्छे से हैंग कर दें इत्मीनान के साथ। और जब उस खीर को आप वहाँ लगाएं, रखें, उससे पहले खीर को हाथ में ले लें, उस पात्र को, भिगोने को, जो भी आपने कोई बाल्टी, डोल वगैरह, छोटा दूध वाला कोई भी लटकाया है, तो आपने चंद्रमा को एक विनती करनी है। क्या? चंद्र चंद्र रूप भगवान तुम अब मत सुधा दुराओ, आज हमारी खीर में अमृत रस टपकाओ। दोबारा सुने, चंद्र रूप भगवान तुम अब मत सुधा दुराओ, आज हमारी खीर में अमृत रस टपकाओ। जरूर अपने बच्चों को ये खीर कल सुबह खाने के लिए देना। बहुत लोगों ने पूछा पूर्णिमा तो पूरी रात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। पूर्णिमा आज सूर्य तिथि के साथ उदय हुई है, पूर्णिमा तिथि सूर्य निकलने के साथ, इसलिए पूर्णिमा का जो योग है वो, हालांकि वो भी बता देता हूँ, वो रात को आठ बजकर के बीस मिनट तक है, लेकिन चंद्रमा की जो शुद्ध किरणें हैं, चंद्रमा की जो अमृतमय किरणें हैं, वो आज पूरी रात बरसेंगी। तो ये खीर खाने को कल सुबह देना। संशय दूर हो गया, आगे बढ़ता हूँ। एक खीर और बनती है, वो कौन सी बनती है? जो एस्थमेटिक पेशेंट है, एलर्जिक जिनको बहुत ज़्यादा रहती है किसी भी प्रकार की, उनके लिए खीर बहुत अच्छी होती है। तो वो कैसे बनाएं? सावक के चावल की बना लें या आम बासमती के चावल की, टूटे हुए चावल की, किसी की भी बना लें, थोड़ी सी खीर बना लें अच्छे से। और उस खीर में जो पुटकंडा होता है, चिरचिटा भी जिसको कहते हैं, अपामार्ग भी इसको कहते हैं, उसके छोटे छोटे से गोल गोल उसमें से बीज निकलते हैं। सूखे हुए बाले ले लें, उसमें से पाँच सात दस बीज निकाल करके उसमें अच्छे से बॉईल कर लें। खीर के साथ ही डाल दें उसको, या खीर जब बन जाए और जब थोड़ी सी खीर में कसर बाकी हो पाँच दस मिनट की, डाल के अच्छे से उसमें बॉयल कर लें। शुरू में भी डाल सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। जिन्हें एलर्जिक प्रॉब्लम रहती है, चांद की रोशनी में रखें और वो खीर, लेकिन उसमें खीर में ये शर्त होती है कि रात को बारह बजे के बाद आसपास उस खीर को थोड़ा थोड़ा चाटें। यदि संभव नहीं है तो फिर कल सुबह वो खीर, जिनको एलर्जिक प्रॉब्लम रहती है, बहुत ज़्यादा एस्थमेटिक पेशेंट है, उनके लिए खीर बहुत अच्छी होती है। बहुत मनसा है, वैसे तो कायदे में गाय का दूध इसमें प्रयुक्त किया जाता है, लेकिन अब हर जगह नहीं मिलता है। अगर गाय का दूध आपको पैकेट में या किसी भी रूप में मिलता है तो ये खीर दोनों ही तरह की, चाहे आप दूसरा वो जो हमने आपको बताया है, आप पोहा डालें या कुछ भी डालें, तो आप गाय का ही दूध लें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। शक्कर जो उसमें डालनी है, चीनी शक्कर जो भी डालनी है, वो अपने स्वाद अनुसार आप लोग उसे बाद में डाल लें, ठीक है। दूसरी बात, भगवान को सुंदर पोशाक पहनाएं, अच्छे से वस्त्र वगैरह उन्हें पहनाने के बाद तिलक वगैरह उनको लगाएं। शाम के समय, SHARAD POORNIMA में सारा कार्य शाम को होता है, इसमें करेंगे। और भगवान को आज की रात्रि में खीर, अगर जो चांद की रोशनी में खीर नहीं रखना चाहते तो वो आम खीर बनाएं और उस आम खीर में किसी कटोरी में रखें, थोड़ा सा उसमें देसी घी डालें और दो चार पांच पूड़ियाँ बनाएं और वो देसी घी और शक्कर डली हुई खीर और थोड़ी दो चार पांच पूड़ियाँ अपने इष्ट को भोग लगाएं, नहीं तो भगवान विष्णु को तो भोग लगाएं लगाएं। बहुत अच्छा रहता है मेरे दर्शकों। अरे बहुत मीठे मीठी मीठी बातें हैं, बहुत मीठा मीठा है हमारा धर्म, तो इसलिए आप ये मिठास अपने जीवन में लाएं, भगवान आपको शुभ आशीर्वाद देंगे। आज के दिन गजेंद्र मोक्ष पढ़ना, सत्यनारायण की कथा सुनना, सुनाना, करना, कदरी फल का प्रसाद बांटना, कसार का प्रसाद बांटना, भगवान विष्णु के 1008 नाम पढ़ना, अष्टोत्तर 108 नाम पढ़ना, विष्णु सहस्त्र नाम सुनना पढ़ना बहुत अच्छा रहता। तो बहुत ही प्यारा महात्म्य में है, जितना आपसे बन सके आप ज़रूर कीजिएगा। और अब एक शिकायत बहुत लोगों के सामने आएगी, क्या जो बड़े सिटीज़ हैं, अर्बन सिटीज़ हैं, कहीं-कहीं सूर्य दिखाई नहीं देते हैं दिन में भी, तो कहीं-कहीं रात में चंद्रमा भी दिखाई नहीं देते हैं। वो बेचारे फ्लैट में रहते हैं या बिल्डिंग उनकी इस प्रकार की है कि वहाँ चंद्रमा नहीं दिखते हैं। तो जिन्हें सूर्य नहीं दिखते हैं, मैं लगे हाथ बता रहा हूँ, तो मानसिक भावना के साथ हम सूर्य को जल दे सकते हैं। और जिन्हें चंद्रमा नहीं दिखते हैं तो भाई मानसिक भावना के साथ आप चंद्रमा को भी जल दे सकते हैं। चंद्र पूजन मानसिक भावना के साथ भी हम कर सकते हैं, कर सकते हैं, कैन बी डू. लेकिन अगर हमें चांद की साक्षात रोशनी दिखती है तो आप किसी भी प्रकार की खीर बना रहे हैं, जो मैंने मंत्र बताया है, पहले भी बताता रहता हूँ इस मंत्र को, तो मैं तो वही मंत्र बोल करके चांद की रोशनी में खीर जरूर रखिएगा और अपने बच्चों को खिलाइएगा, परिवार को भी खिलाइएगा। और यदि आपका आस पड़ोस बहुत सुंदर है आपके साथ, और या आपको लगता है कि आपके यहाँ कोई इस प्रकार के पेशेंट है, एलर्जिक पेशेंट है, कोई भी है, तो ये खीर उनको भिजवा भी सकते हैं, थोड़ी बहुत दे भी सकते हैं। नहीं तो फ़ोन करके हमारा कार्यक्रम सुनने के लिए बोलिएगा, या आप ही उन्हें बता दीजिएगा भाई आज ऐसा कर लें आप, तो बहुत उपयुक्त सबके लिए रहेगा। कुछ बातें मैंने कल भी आपको बता दी थी और बाकी की छोटी बातें आज मैंने आपको बता दी थी। तो जो बेटियां व्रत प्रारंभ करना चाहती हैं शादी के बाद पहला व्रत पूर्णिमा का, तो वो आज से ही कर लें, बहुत अच्छा रहेगा। बहुत लोग कहेंगे हमने तो ब-, ब-, नाश्ता कर लिया, हमने तो खाना खा लिया, जब जागो तब सवेरा।
तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, बस मन में संकल्प ले लें कि मैं आज से ये व्रत रख, रखती हूँ और फिर आप उसके बाद आज दिन भर कोई अन्न ना लें। शाम को ही एक समय इसमें भोजन लिया जाता है और यदि आप भूल से दिन में कोई ले बैठे हैं तो शाम को फलारी ले लें। भगवान हर तरह से आपके साथ खड़े होते हैं। और कार्तिक माह, कल से कार्तिक प्रारंभ हो रहा है। कार्तिक में सूर्य निकलने से पहले पहले जो प्रातःकाल स्नान करता है और हरि का स्मरण करता है पूरे कार्तिक महीने, और पूरे कार्तिक महीने तुलसी पर दीप जलाता है, अनेकों प्रकार के पापों का उस व्यक्ति का विनाश होता है, घर में मंगल कार्य होते हैं, शुभता का उदय होता है। आइए दर्शकों, इष्ट की बात की है तो हम भी अपनी भवानी इष्ट भगवती से जुड़ते हैं और जगजननी सी प्रार्थना करते हैं कि हे भगवती, इस SHARAD POORNIMA के अवसर पर हे भगवती सभी को आशीर्वाद दें, सभी के घर में मंगल कार्य होते रहें। जो भी हमारे ये कार्यक्रम देख रहे हैं, हमारी हृदय से प्रार्थना है कि दो मिनट के लिए आज के इस भगवती के ध्यान में आप अवश्य डूब जाएं।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, जगजननी का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो दर्शकों, बड़े सुंदर सुंदर आगे पर्व आने वाले हैं। हर पर्व पर मैं आपके साथ जुड़ा रहूँगा। बस आपसे एक ही प्रार्थना है कि अपने धर्म के प्रति हमें जीना चाहिए, अपने धर्म के प्रति हमें बिल्कुल आस्थावान होना चाहिए और जितने भी इस प्रकार के हमारे विशेषांक हैं, वीडियो हैं, अपना धर्म समझते हुए इस प्रकार की वीडियो अपने लोगों तक अधिक से अधिक पहुंचाने का आप लोग प्रयास करें। अधिक से अधिक लोगों को इस प्रकार की वीडियो से जोड़ने का आप लोग प्रयास करें, तो हम भी समझेंगे कि हमारा प्रयास सफल हो रहा है। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।